खबर राजिस्थान के कोटा से है जहां कोटा के पूर्व महरा ब्रजराज सिंग का आज निधन हो गया 87 साल की उम्र में उन्होंने अंतिम सांसली विकोटा के अंतिम शासक महरा भीम सिंग दूतिय के पुत्र थे 21 फरवरी 1934 में जनवे राज परिवार की 18 पीडी के ब्रजराज सिंग तीन बार जहरावार लोकसभा से सांसत चुने गए थे तीसरी लोकसभा में वो कांग्रेस और चौथी और पांचवी लोकसभा में जनसंग से सांसत चुने गए दुपहर बाद उनका अंतिम संसकार किया जाएगा पूरु महराव ब्रजराज सिंग के बेटे इजराज भी कोटा लोकसभा से कांग्रिस के टिकट पर सांसत रहे हैं इजराज की पतनी कलपना देवी वर्तमान में लाटपूरा से बीजेपी के टिकट पर विधायक हैं ब्रजराज सिंग के निधन से शेहर में शोक का माहुल है। लोकसवाय स्पीकर ओम बिर्ला ने पूरुब महराब ब्रजराज सिंग के निधन पर शोक जताया है। उन्होंने कहा कि सिक्षा, चिकिस्टा तथा मानव कल्यार के शेत्र, वकोटा के विकास तथा संस्कृती और परंप्राओं के स्वनक्षन में उनका बड़ा योगदान रहा है। उनका निधन कोटा सहेत संपूर राजिस्थान के लिए अपूर्णिय शती है। यूडियाच मंत्री शांती धर्यवाल ने भी पूरु महराब ब्रजराज सिंग के निधन पर सम्वेत नाप्रिकट की है।